मेरे हस्बैंड का पहला प्यार है चाय। चाय के लिए उन्हें कभी भी पूछ लीजिए, वो इनकार करेंगे ही नहीं। तो आज उनकी चाय के लिए साथ साथ मैं उनके लिए बना रही हूँ ये आटा बिस्किट्स। आटा बिस्किट्स उनको भी बहुत पसंद है और मुझे भी। तो चलिए बनाते हैं इन्हें। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक कप भर के रिफाइंड ऑयल और साथ में लिया है मैंने एक कप पिसी हुई चीनी। अब इन सबको एक साथ मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम आटा। और यहाँ पर मैंने दो कप आटा लिया है और एक कप चीनी का डाला है और डाला है मैंने यहाँ पर वनीला एसेंस। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप यहाँ पर इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। इलायची को अच्छे से पीस लीजिएगा, उसके पाउडर को इसमें मिक्स कर लीजिए। अब इन सब का मैं एक डो बना लूँगी अच्छे से इसे गूंदते हुए। अगर ये आपको ऐसा लगे कि गूंद नहीं रहा है थोड़ा सा, तो आप इसमें एक आध टेबल स्पून दूध का भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने भी थोड़ा सा दूध ऐड किया था। यहाँ मैंने इसका एक परफेक्ट सा डो बनाकर रख दिया है। अब इसमें से आधे से तो खैर कम ही मैंने पार्ट लिया था, उसका मैंने एक पेड़ा बनाया और अब उसकी रोटी बना जैसी बेल ली है। बहुत मोटी भी नहीं बेली है और बहुत पतली भी नहीं बेली है। अब एक छोटी कटोरी या छोटी गिलासी या किसी ढक्कन की हेल्प से की हेल्प से इसे काट लेना है। अगर आपके पास कुकी कटर्स हैं तो आप उनसे भी अलग अलग शेप्स में इसे काट सकते हैं। अब मैंने इसे निकाल लिया है एक प्लेट में और मैं इसे कढ़ाई में बेक कर रही हूँ। आप इसे अवन में भी बेक कर सकते हैं, मगर मुझे कढ़ाई में बेक करना थोड़ा ज़्यादा इजी लगता है। तो चलिए, यहाँ मैंने कढ़ाई को 10 मिनट पहले ही प्री हीट कर लिया था और इसके बीच में मैंने ये प्लेट जैसी लगाई है, ये मैं अवन में यूज़ करती हूँ। आप कोई स्टील की थाली भी इसमें लगा सकते हैं। अब मैंने सारी बिस्किट्स को इसमें लगा दिया और इसे ऊपर से ढक दिया है। मैंने इसे आधे घंटे बाद चेक कर लिया था, तब ये इतने अच्छे से सिके नहीं थे। यहाँ आप नीचे से देखिए, थोड़े से अभी ये इसमें हल्की सी कसर बाकी है, तो मैं इन्हें वापस से 10 मिनट के लिए ढककर रख दूंगी। 10 मिनट बाद मैंने इन्हें वापस से खोला ढक्कन को और इन्हें निकाल लिया था और ये परफेक्टली सिक गए थे। तो यहाँ रेडी है हमारे आटे वाले बिस्किट्स। मैं आपको एक बिस्किट तोड़कर भी दिखाती हूँ कि ये बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, एकदम परफेक्ट बने हैं। टेस्ट में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी थे, ये बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आए और बच्चों के पापा को भी। तो आप भी इन बिस्किट्स को घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। And thank you so much for watching my videos. God bless you all.